आदर्ने अभिभवगण, आदर्ने अध्यपगण, पिरिया चातो चाताओ, कुछ दिन पहले हमारे देश के सोची पुधानमन की सिरी नरिंद मोधी जी ने बर्तमान प्रस्वतियों को देखते हुए एक आपात उचिस्तर की बैठक अपने सानिद्य में बुलाई थी और उचिस्तरी बैठक में जिसमें तमाम हमारे कबिनेट के सायोगी, सहित, सभी आधिकारी वर्ग, शिक्षा बिभाग और बिभिन, दिसाओं से जुड़े सभी लोग उपस्तित थे और मैं आवारी हूँ अपने प्रधर्मंति जी का जो लगातार और लगातार हमारे विद्यारतियों की चिंता करते हैं, हमको अपना मार्ग दर्शन लगातार देते हैं, उन्हीं के निर्देश पर एक बहुती उच्छ स्तरी बैठक आज हमारे देश के असोशी रक्षा मंत्री सेरी राजनात सिंग्जी की अध्यक्षता में हुई और जिसमें मेरे साथ केंद्र के दो सहयोगी काईबिनल्मंति इसम्रति रा निची और सेप्रकार जावड कर्जी सहिद मेरे सहयोगी मंति संजैद होत्य जी भी थे और देश कि और दूनिया के सबसे बड़ी सिक्षा प्रनाली तंत्र के सभी सचियों और अधिकारी वर्ग पूरे देज के आज एक जुट थे अपनी छात्रों के सुरक्षा और भवश्य को लेकर मुझे सबसे पहले तो इन सब का धन्यबाद देना है जो सारे शिक्षा व्यवस्था के लिए चात्रों की सुरक्षा और आज चात्रों के भवश्य की चिंता के दिश्चे केंद्र के साथ एक जुठ हो करके और आज खाड़े दिखाई दिये हैं मैं उन सब के पती बहुत आबारी हूं बहुत सार्थक चर्चा आज रही है बहुत सार्थक चर्चा रही है बहुत महत्तो पूर्ण सुजाव सभी राज्यों से आई हैं और पिछले वर्स भी राज्यों ने आज एक जुठ हो करके इस कोरोना काल के महा संकट में बहुत अच्छे तरीके से परदर्शन किया था और आज भी मेरे अच्छातों चात्रों आप जानते हैं पूरी दुनिया इस कोरोना के महासंकट से जूज रहे और हम अच्छोते नहीं है यह चुनोती हमारे सामने है और मैं इस बात का भी गवर्व महसूस होता है कि हमारे अध्याप में नहीं जाने दिया online education यथा संभव वहां तक पहुंचे हैं जहां तक पहुंच सकते हैं और पहुंच रहे हैं जो थोड़ा बहुत कमी है उसको भी धूर कर रहे हैं शायद यह दुनिया का पहला ऐसा उदारन होगा जब 25-30 करोर चात्रों को online पर और घरों को ही स्कूल मे तबदील कर दिया गया होगा अभी भाव को मैं आपका अविनंदन करता हूं आपने और अध्यापक्तों ने मिल करके चात्रों को इस ऐसे वक्त पर बहुत समालने की कोशिश की है और चात्रों ने भी जो सहास दिखाया है उसके लिए मैं उनका अभीनंदन करना चाता हूं में शुक्रामना देना चाहतू हूँ मेरे पिरेचात्र चात्राओं जो आज बैठा कुई है उसमें कुछ राज्यों ने कुछ समय मांगा है और सुझाव देने के लिए और उनको कहा गया है कि 25 मही तक वो अपने सुझाव दे देंगे ताकि जल्दी से जल्दी हम इस अनिश हम को इस्थगित किया था तो हमने आपसे कहा था कि हम एक जून तक इन प्रस्तित्यों का अंकलन करेंगे जो भी प्रस्तित्यां होंगी वह आपकी सुरक्षा और आपका भविश्या मारे सामने दोनों चीजे हैं सुरक्षा पहले और उसके आपका भविश्या इन दोनों को को देख करके हम फिर एक जून को आगे का आपको अगत कराएंगे जो भी प्रस्तित्या होंगी हमने यह भी कहा था कि जब भी हम इस बाद की गोशना करेंगे तो कम से कम 15 दिन हम आपको देंगे ताय कि आपकी मन में अचानक नहों कि कप दिख्यों के गोशना हो और कफिर जो कुछ ही राजे हैं जिन्होंने खाय है कि हम उनको थोड़ा सा और भी मौका दीजे हलांकि उनका भी सकारत्मक रूप था लेकिन और क्या क्या सुझाव को सकती है उनके लिए वह 25 माई तक उन राजियों के सुझाव भी आ जाएंगे और मैंने कहा है आपने अभीभावकों से भी आप विखाएंगे अध्यापक करनू से भी खाये यदि आपके भी कोई सुझाव होंगे तो मेरे ट्विटर पर आप अपने सीधे सीधे सुझाव भे सकते हैं मुझे भरोसा है कि जो हमने आपको कहा है कि एक जून एक जून से पहले और आप 25 माई के बाद हमारी होगी कि हम आपको अवगत करा सकें मैं आपको विश्वास दिलना चाहता हूं प्रधान मंति जी कि नर्देश में आपकी सुरक्षा हमारे लिए पहली है और आपके जीवन और आपका भवश्या भी हमारे लिए उतनी महत्वपूर्ण है और इसलिए इन सब को ही ध्यान में र हमें रहिए समय समय के साथ इन प्रस्थितों के साथ हमको जोशना है इसे में हमको रास्ते भी निकालने हैं हम आपका भवश्या हमने पिछले वर्ष भी हम दुनिया का वो सबसे बड़ा लोगतंतिक देश है जिसने अपने बच्चों का एक वर्ष खराब नहीं जाने दिय था और सदादी दुनियानी बात को देखा है और हमने आपके सुरक्षा हमारे ले हर हालत में आपके सुरक्षा हमारे पहली प्राथम इकता है और इसलिए फिर मैं बर्वसा देलाना चाहता हूं कि आप बिल्कुल निशिंत रहिए और जो भी नड़ने होगा वो आपके हित में होगा आपके जीवन के सुरक्षा की दृष्टी से होगा और आपके भविश्या में आपके भवश्या को ले करके होगा मैं एक बार फिर सभी अभी भावकों का आध्या पगण का चात्र चात्रों आपका भी अभिनन्दन करना चाहता हूं और आज मैं विशेश करके आ केंदर में कई बार बिविहन मंत्रालों का जिन्नों ने जिमेदरी संभाली है और जो उत्तर प्रदेश में याद आता है क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश में भी मंतीरा हूं वो ऐसे एतियासी खिक्षा मन्ती भी रहे, मुख्य मन्ती तो थे ही, आज उनके सानित्या में पूरे देश का शिक्षा तंत्र ने पूरा बहुत देर तक विचार भी मर्शिक किया है, बहुत सार थक, बहुत ही सार थक, पूरा देश के शिक्षा सवी राजे एक जुट है, मैं सभी राजेयों को धन्याबाद भी देना चाहता हूं, और मेरे जो सईयोगी मन्ती आदर्निया जावेटकर जी और आदर्निया इसमित रानी जी को भी में, इदर की राजेयों से धन्याबाद देना चाहता हूं, मैं एक बार आपको शुप्खा मने देता हूं, बहुत तो अटनिवाई